नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है Success Educator के यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट के एमसीक्यूज़ और हमने ऑलरेडी जो है 60 एमसीक्यूज़ डिस्कस कर लिए थे। राइट, चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। उससे पहले जो है JOA-IT को लेकर मैंने स्पेशल प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पे आप जा सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में वैसे दे दूंगा, अगर आप सेपरेटली सर्च करेंगे तो भी आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Worm was made up of, worm जो है ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, आंसर वाइज यहाँ पे हम देखते चलेंगे, ठीक है। Worm was made up of, worm देखिए तीन प्रोग्राम से बनके जो है, अ, मिलके बनता है। इंटरनेट पे देखेंगे तो कहीं पे आपको टू प्रोग्राम भी देखने को मिलेगा, लेकिन ऑफिशियल जो है इसका आंसर थ्री प्रोग्राम्स है। पहला कंप्यूटर वायरस जो था वो था क्रीपर। आप मुझे इसका ईयर बताइएगा, ठीक है। आपने कमेंट बॉक्स में इसका साल बताना है कि कब ये जो है यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था, very important. 93, which of the following is an antivirus program. Antivirus program इनमें से आपका है मैकफी, एल्कनॉरर, ट्रोजन हॉर्स जो है ये सारे मलिशियस होते हैं। बी जो है आपका सही आंसर होगा। Who can challenge the issue of patent. Patent का जो है चैलेंज कौन इशू कर सकता है? कोई भी। अगर मेरे पास कोई सॉफ्टवेयर मैं बनाता हूँ, ठीक है, उसका पेटेंट मेरे पास आया था ऑटोमेटिकली, और मेरे से अगर वो सॉफ्टवेयर किसी और को चलाना है या फिर उस, उसमें कोई एडिटिंग वगैरह करना है तो वो मेरे से पहले परमिशन ले सकता है। पेटेंट आप कॉपीराइट भी समझ सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये कोई भी पेटेंट चैलेंज कर सकता है। 95 पे चलते हैं। Positive and gate is also a negative. एक पॉजिटिव एंड गेट को हम नेगेटिव क्या बोल सकते हैं? 95 का आंसर क्या हो जाएगा? और गेट, ठीक है, याद रखिएगा। एंड गेट क्या होता है? एंड गेट जो है आप बोल सकते हो दोनों का प्लस होता है, राइट। और गेट क्या होता है? वन और जीरो। अब इस बात को ऐसे समझिए, मान लो मैं दो आउटपुट देता हूँ ए और बी, ए आउटपुट देता हूँ वन, बी की देता हूँ जीरो। देखो आउटपुट जो या तो वन होगी या फिर जीरो होगी लॉजिक गेट के केस में, ठीक है, आपको पता होगा। वन का मतलब होता है ट्रू वैल्यू, जीरो का मतलब होता है फॉल्स वैल्यू। अब एंड के केस में क्या होगा, दोनों का प्लस किया जाएगा, आउटपुट क्या आएगी? वन आएगी। वन और वन टू नहीं होंगे इस केस में, वन और वन वन ही होता है, ठीक है, वन होगा या फिर जीरो होगा। तो एंड में क्या होता है, प्लस होता है, वन और जीरो, यहाँ पे आउटपुट क्या आया, वन आया, मतलब ये ट्रू वैल्यू है। अगर और केस, और का केस देखते हैं, और गेट का, ए की वैल्यू क्या देता हूँ, जीरो देता हूँ, बी की वन देता हूँ, तो आउटपुट क्या आएगी मेरे पास, जीरो आएगी। और के केस में क्या है, दोनों की आउटपुट अगर वन होगी तो मेरे पास वन आएगा, दोनों की आउटपुट जो है अगर इनमें से किसी की भी आउटपुट जो है, अ, जीरो है तो आएगा जीरो, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गया मोटी मोटी बात, ठीक है। तो ये लॉजिक गेट जो है आपने ज़रूर करके जाने हैं, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। 96 पे चलते हैं। Which gate is known as universal. Universal gate किस गेट को बोला जाता है? तो ये नैंड गेट को बोला जाता है, ठीक है। नैंड गेट को यूनिवर्सल गेट क्यों बोला जाता है? अब नैंड, नैंड गेट देखिए दो गेट से, लॉजिक गेट से बनता है। कौन कौन सा? नैंड के अंदर आपको एंड दिख रहा है, एक तो एंड गेट हो गया आपका, दूसरा क्या है, not gate. Not plus and जो है ये नैंड गेट बनाता है। आगे चलते हैं 97 पे, an example of universal building block is. तो यूनिवर्सल बिल्डिंग ब्लॉक का यहाँ पे एग्जाम्पल आपको बताना है कौन सा गेट है, तो नॉर गेट है। एक होता है नैंड गेट, दूसरा होता है नॉर गेट। नॉर गेट मतलब आपका नॉट प्लस और गेट, ये दोनों मिलके बनाते हैं नॉर गेट। याद रखना इसमें भी नॉट गेट आएगा, इसमें भी नॉट गेट आएगा, बाकी तो नॉर और से आपको पता चल गया कौन सा गेट है, ठीक है। 98 पे चलते हैं, which logic family is fastest. इनमें से आपको बताना है कौन सी लॉजिक फैमिली जो है फास्टेस्ट है, तो 98 का जो है ECL जो है राइट आंसर हो जाएगा। A logic gate which has low power consumption, इनमें से आपको बताना है कि किसकी सबसे कम लो पावर कंजप्शन होती है, तो C S C M O S की सबसे कम पावर कंजप्शन होती है। देखिए सीमोस क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर्स, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 100 पे चलेंगे, basic circuit of ECL family. So basic circuit of ECL family is 100 का ऑप्शन नंबर जो है नॉर गेट होता है, option A is the right answer. 101 पे चलेंगे, which of the following is not a combination circuit. Combinational circuit आपको नोट पूछा गया, ध्यान से देखिएगा कौन सा नहीं है, तो इनमें से कॉम्बिनेशनल सर्किट आपका जो है काउंटर नहीं है, बाकी सारे के सारे कॉम्बिनेशन के थ्रू बनते हैं। Full adder is use to, full adder दो बिट एडिशन में करते हैं, चार बिट एडिशन में करते हैं, थ्री बिट में करते हैं या फिर सिक्स बिट में करते हैं, तो ये करते हैं आपके थ्री बिट एडिशन में, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। A combination logic circuit which generates a particular binary word or number. एक कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट है जो जनरेट करता है एक पर्टिकुलर बाइनरी वर्ड को या फिर नंबर को, वो कौन सा है, उसका राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मल्टीप्लेक्सर। यहाँ पे ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, मल्टीप्लेक्सर इसे बोलते हैं। Which of the following is a sequential logic circuit. अब सारे क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं लॉजिक सर्किट के, तो थोड़ा बहुत देख के जाना, ये तो पूरा पेपर में जो है यहाँ पे मैक्सिमम लॉजिक सर्किट ही पूछा गया है, ये प्रोग्रामर का पेपर है इसलिए जो है यहाँ पे लॉजिक सर्किट ज़्यादा पूछे गए हैं, ठीक है। लेकिन नॉर्मल computer operator जो के एग्जामिनेशन में इतना ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। और चलिए आगे बढ़ते हैं, 104 का जो है यहाँ पे ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जा-, हो जाएगा। काउंटर जो है एक सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट है, राइट। देन 105 पे चलेंगे, how many parts of a compiler are there. तो कंपाइलर के कितने पार्ट्स होते हैं, that is your option number B, two parts, ठीक है। कौन कौन से दो पार्ट होते हैं, एनालिसिस और सिंथेसिस।
ठीक है, दो पार्ट होते हैं। आगे बढ़ते हैं। 106 the out, the output of a lexical analyser. तो लेक्सिकल एनालाइजर की जो आउटपुट होती है वो होती है आपकी a list of tokens. Option C is the right answer. Software engineering is a, software engineering क्या है? Software engineering is a layered technology, that is option number A. How many steps are in software development life cycle, S D L C जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में बोलते हो, कितनी लेयर्स होती हैं? तो इसमें जो है आपकी छः लेयर्स होती हैं। कौन कौन सी होती हैं ये देख लेना। Which of the following is a tool in design phase? Which of the following is a tool in design phase? तो एस डी एल सी का एक पार्ट होता है, आपको पता होगा डिज़ाइन फेज। तो इसमें इनमें से एक टूल होता है, वो उसका नाम आपको बताना है, वो कौन सा टूल है, वो आपका रिफाइनमेंट, इंफॉर्मेशन हाइडिंग और एब्स्ट्रैक्शन, ये ऑल ऑफ these इसका आंसर हो जाएगा। Software quality assurance is for, software quality assurance किस लिए की जाती है? ये एरर डिटेक्शन के लिए की जाती है। याद रखना, एरर डिटेक्शन के लिए हम सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस करते हैं। Build and fix model has, कितने फेजेस होते हैं बिल्ड और फिक्स मॉडल में? तो इसमें आपके जो है टोटल टू फेज होते हैं, ठीक है, टू फेजेस होते हैं बिल्ड एंड फिक्स मॉडल में। Alpha testing is performed by, alpha testing, beta testing आपको देखने को मिलेगी। तो ये अल्फा टेस्टिंग जो है कौन परफॉर्म करता है? तो ये परफॉर्म की जाती है कस्टमर के द्वारा, ठीक है, कस्टमर के द्वारा। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is not structural testing. Not पूछा गया है, इनमें से स्ट्रक्चरल टेस्टिंग कौन सी नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका option number C, that is your acceptance. बाकी जो है आपकी स्ट्रक्चरल टेस्टिंग होती है रिग्रेशन, पैरेलल और स्ट्रेस। पॉइंटर इज, पॉइंटर क्या होता है? अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखेंगे तो वहां पे आपको ये टर्म देखने को मिलेगी पॉइंटर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा right, a variable for storing address. एक वेरिएबल होता है जहां पे आप जो है एड्रेस को सेव करते हो, उसे हम पॉइंटर बोलते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। Which type of parameter is passed in a function for faster execution. Function में फास्टर एग्जीक्यूशन के लिए कौन सा पैरामीटर हम सेट करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा आपका कॉल बाय वैल्यू, ठीक है, कॉल बाय नेम होता है, कॉल बाय वैल्यू जो है इसका राइट आंसर होगा call by value, option A. A program that predicts the exact sequence in which the event will take place is said to be. A program that predicts the exact sequence in which event will take place is called, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका option number D, object oriented बोलते हैं इसको। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मीन्स जहाँ पे आपकी ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल होता है या फिर हम बोले क्लासेस का इस्तेमाल होता है, ठीक है, राइट। आगे बढ़ते हैं 117 पे, which of the following is not the concept of object oriented programming. अब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ऊप्स जिसको आप बोलते हो, देखो कौन कौन सी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसको जो है जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कौन कौन सी लैंग्वेज जो है आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज होती है।
नॉट, यहाँ पे नॉट कॉन्सेप्ट पूछा गया है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट कौन सा नहीं है इनमें से, तो ये है आपका नन ऑफ दीज, क्योंकि data abstraction, polymorphism, encapsulation, abstraction जो है ये सारा जो है आपका होता है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा option number D. Which of the, which language is not a object oriented. अब यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन पूछ लिया गया ना, मैंने आपको बोला कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी होती है, इसको जरूर देख लेना। नॉट पूछा गया है तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपकी सी लैंग्वेज। जो पहली लैंग्वेज थी सी लैंग्वेज वो आपकी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड नहीं थी, यानी कि इसमें क्लासेस का कोई यूज़ नहीं था, लेकिन सी प्लस प्लस में जो है आपकी क्लासेस का यूज़ होने लगा। अब बताएं इन्वेंटर कौन थे इनके और सी प्लस प्लस के, ठीक है, राइट। आगे बढ़ते हैं 119 पे, G V M is a virtual machine that can execute. G V M अब नाम से पता चल गया, थोड़ा आइडिया हो गया, ये जावा से रिलेटेड है, जावा प्रोग्रामिंग से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए आपका Java byte code. Java byte code J V M virtual machine, Java virtual machine is a virtual machine that can execute Java byte code. Which of the following is not used as a data structure? इनमें से डेटा स्ट्रक्चर, किस डेटा स्ट्रक्चर को यूज नहीं किया जाता है, मतलब डेटा स्ट्रक्चर के तौर पे इनमें से किसे यूज नहीं किया जाता है। <coughs> सॉरी, इसका राइट आंसर क्या होगा option number D, directory. Graph, link list, arrays जो है ये सारे जो है आपको देखने को मिलेंगे, जो कि एक डेटा स्ट्रक्चर का पार्ट होता है, ठीक है। तो दिस वाज द लेक्चर, हमने 30 क्वेश्चन जल्दी से डिस्कस कर लिए, बाकी जो है हम और भी क्वेश्चन डिस्कस करते रहेंगे। कोशिश करूंगा कि बाकी के लेक्चर्स भी मैं, अ, जो थ्योरी वाइज लेक्चर हैं वो स्टार्ट करूं, राइट। बाकी, अ, एच पी जी के का लेक्चर जो है जल्द ही स्टार्ट कर रहा हूँ, कल या फिर परसों से आपके जो है एच पी जनरल नॉलेज के लेक्चर स्टार्ट हो जाएंगे। चैनल को Subscribe कर लें, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।